शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शीवा, मुझे पता है इस वक्त तुम किस दौर से गुजर रहे हैं। काम ने इस वक्त मुझा केला छोड़ दो, प्लीज। ठीक है, मैं चली जाती हूँ। वैसे भी मेरा अब क्या काम है इस दुनिया में। तुम तो माया से प्यार करते हो न, तो उसके प्यार किखाती मेरी एक बात सुन लो। धनी राम ने अपने दोस असलम के भुरों से माया की शादी एनराय बसंद से करवाई थी और वो उसे बेशने जा रहा था। मुझे तो लगता है इसमें भी असलम का ही हाथ होगा। बस इतना ही कहना था मज़े। कर ये अससे मीर फस्वाह। प्यल्ड़ में अ कर डाम ये कर दो कर दो दोस्वावाँ है असुक बच्पपबस, तो कर दोर दोस्तों है झाल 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 किराईदार आ गए सर, ये शोभा कंस्ट्रक्शन की फाइल है सर, अब आप आगे बढ़िये, हम आपको नई उचाईयों पर देखना चाहते हैं तुम तो जानते हो देखो एक शहर का ब्रीज बनाते बनाते मेरी तो कमा तूट गई और हर दिन कोई न कोई अडंगा खड़ा हो जाता है भाई सब आपने मेरे को एकदम शर्मिंदा कर दिया अरे आपका छुटा भाई किस दिन काम आएगा मेरे पास एक मजबूत एनराई पार्टी है फंड की आपको एक ठेड़िया भी दिखत नहीं होगी बस काले धन को सफेद धन करना है वो तो हो जाएगा मेरे पर सब छोड़ो अब चलता हो मुझे दूसरी भी करवाई करनी है आप ही ना घर पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते घर को यह ओफिस बना दिया कमला सुबह सुबह शुड़ो हो गई अरे हां असलम आया था इलेक्शन के लिए फंड दे रहा है आया था तो मैं क्या अब मुझे ही देखते रहोगे नाश्ता भी करोगे मैं अपने हातों से खिलाओं क्या खिला दो ना किस ने मना किया है आप भी ना कुछ भी बोलते रहते हो हमानी बेटी बड़ी हो गई है कुछ तो शरम करो तुम उसके पीछे खामगा पड़ी रहती हो वह आपकी लागल ना दो क्वाल नडका इससे शादी करेगा मिलेगा मिलेगा शिवा बिटा मैं कुछ दिन के लिए बहार जा रही हूं तुम से धनी राम से चाबी ले लेना आपकुर मिलेगा हो जो आपकुर मिलेगा मिलेगा मिलें तeg मेले मिलां। सुर्ण तस बोसते है Гरी बेलेगा आप भानी विर रहा चाबा है है जुभाना स्थाब्ए लीदिये आ गई आपकी लाडली क्या बात है डैड मॉम का मूद आज कुछ ठीक नहीं लग रहा है अरे आदत जो हो गई है क्या आदत हो गई है अरे कपला तेरा नहीं मैं माया की बात कर रहा था कि सुबह जल्दी उठा करो क्यों माया है हां हां मॉम दैड तो बस यह ही कह रहा है क्या है मुझे भी सब समझ आ रहा है क्या सही है और क्या गलर कौन क्या कह रहा है ठीक है अरे माया सिफ रूट लिया कुछ हैवी लो ना ने मॉम बहुत खा लिये और कितना खाऊंगी अरे बेटा कुछ तो खाके जाओं मॉम बहुत मैं देखो ना कुछ खाया नहीं कॉलेज में रोज तरिया आदत सी हो गई है कब तरिया आदत सुपरेगी यार थामा का टेंशन देती है वैसे भी वो प्रोफेसर पढ़ाता कम है और उसकी नजर कभी एधर कभी उधर जाधा रहती है कैसी हो सावज द्रिबैन बस आपकी किरपा है मेरा बेटा ड्यूटी पर है और मैं किसी काम से बहार जा रही हूँ मेरे बेटे को ये चाबी दे दीजिए यहां रख दीजिए अब बस भी करना बिचारा बिचारा क्या बात है मैडम जी आज कुछ जाद ही मेर्बान हो रही है मैसे आपका बेटा करता क्या है वो इंसुरेंस कंपनी में एक्जेकुटिव है अच्छा चोटी-बोटी जॉब करता है कोई चक्करवकर तो नहीं चल रहा है अगर चल रह तो पता दे अच्छा चल रहा है अच्छा चल रहा है अच्छा तू बोल मत चला अच्छा अच्छा को किते ही दिन बागी है अरे क्या एलेक्शन महिने के एल्ड में समझो नंजे सेट को तो टिकट भी मिल गएला है ठीक है असलम मेरे आने का इंदजार करूँ आप कौन मैं आपका नया किरायदार वो मेरे माने आपको वो उन्होंने आपको चाबी दिया था यह लीजे थेंक्यू मेरा नम माया और मैं शीवा अच्छे खासे दिखते हूं फिर यह चश्मा क्यों क्यों मैं क्या आपको मरीज ने जराता हूं हो सकता है तो ठीक है फिर कल बाहर मिलते हैं मैं बताता हूं मैं मरीज हूं यह आपकी गलत है अजी तो बहुत है अच्छा हुआ इतने कम पैसो ने इतना प्रक्क रिए जाआ होज की तीस है अब तो बस तुझे एक अच्छी जी नौकरी मिल जाए और मुझे एक प्यारी सी बहू अरे मा तु फिर शुरू होगी ना और नमस्ता अंटी हुश्रा हो अरे यार एक बात बता शीवा में नीचे इतनी देड से होन बजाए जा रहा हूं बजाए जाए जा रहा हूं और यह है जिसको होन्कि अवाज सुना ही नहीं देती अरे मुझे सब सुना यह देता है क्या मैं अलली बाक से यूं क्या राध्य तुम नहीं जानते है यह बहुत स्पेशल ताउंड है अगर एक बार यह खाने वैड़ी है न तो तुम सारा दिन रसोर में खड़ी रहोगी अच्छा चोड तुखा हमेशा मेरे खाने के लिए तोक परेता है और बता हूं और मा रस्रें में क्या करता है वहाँ भी घराकों का खाना खुद ही खाया था अपनी दोस के बारे में कोई ऐसा बोलता है ले बीटा तो इसकी बातों पर ध्यान होते अरे यार भूग लग रही चल अरे रूखना अरे यार मा दिल्ग अरे राधे तुने धन्दा तो यार बहुत अच्छा डाला राधे कॉर्णर अरे यार वह सब मा का अशिरवाद है बस अच्छे बात बता तो क्या तो काएगा और क्या पीएगा चल यार एक सौफ्ट रिंग होंग आदे शॉफ्ट हाँ ये ले तेरी सौफ्ट रिंक हुँ आरे यार यार इतना बढ़ा तुने दंदा खोला हुआ है कोई वेटर वेटर नहीं है यापर वेटर आरे यार शिवा अभी क्या है मेरे दंदा नया है तो इधर वेटर भी में यू और मालिक भी में यू वो कहते ना कि सबका मालिक एक केर तु ये सब सोड और ये बता कि तेरा ये नया गड़ कैसा है तो पिस्वी बार की तरह माकान मालिक कुछ गड़ बड़ तो नहीं निकला नई यार राधे इस बार तो समझ लेके मेरे लोटरे लग गई है और सुन कोई मिल गए है वाह क्या बात है लगता है जनाब का दिल इस गर में कुछ जादा ही लग रहा है अरे ब्रदर यार तुझे ना बाल की खाल निकालने क्या दत है यार देख तो अब ज्यादा भाव तो खा मत यार वह को ने खुश रसी बावी जड़ा हमें भी तो बता बस थोड़े दिन मैं तेरे इस रेस्टोरेंट को ना चार चांद लगाने वालों यार वह क्या है कि अभी मेरे रेस्टोरेंट में कोई भार वार नहीं है जैसी भावी आएगी तो वह कहते हैं ना बाहारों फूल पर साओ मेरी भावी आई है धनिराम भाई साब मूमी टकराओ आपकी टिकेट का बंदोबस्त हो गया वो तो हो गया मंगर पार्टी का क्या पार्टी घो लेके मैं कलापके बंगले पे चाय पानी के लेके आ रहा हूं जो आज हमने चेहर से ये चश्मा हटा दिया लो आज हमने चेहर से ये चश्मा हटा दिया और आखों से दिल में जाने का रस्ता बना दिया लो आज हमने चेहर से ये चश्मा हटा दिया लो आज हमने चेहर से ये चश्मा हटा दिया कितने ही आशित तुझ पे दिवाने हो गए कितने सूली चड़ गए और खायल हो गए कितने ही आशित तुझ पे दिवाने हो गए कितने सूली चड़ गए और खायल हो गए और मुझे भी पागल होने पर मजबूर कर दिया लो आज हमने चेर से ये चश्मा हटा दिया तेरे ही काजल से जानम नजर तेरी उतारेंगे बस थोड़े ही दिन में हम दम अपना तुम्हे बना लेंगे तेरे ही काजल से जानम नजर तेरी उतारेंगे बस थोड़े ही दिन में हम दम अपना तुम्हे बना लेंगे अर अपनी मम्मी से मैंने वादा कर लिया लो आज हमने चेर से ये चश्मा हटा दिया अर आखों से दिल में जाने का रस्ता बना दिया लो आज हमने चेर से ये चश्मा हटा दिया पप्रक्राइब अधार्ण प्रेश्मा कर दोंगे अधार्य वादा अधार्य और अधार्य वादाष्ट प्रेश्मा अरे माशालला इनका जो आउयल कंपनीज है कंस्ट्रक्शन्स हैं अल्ला का इतना दिया हुआ इनके पास में अच्छी है तेरे नाम जी हमें आपके सारी शर्ते मनसूर हैं आप बिल्कुल भी चिंता ना करें कल ही आपके काउंट में सारा पैसा आजाएगा असलम भाई अहां बोलो सवदा तो पक्का हो गया मगर वो लड़की अरे वो धनी राम की बेटी माया है हमें पसंद असलम भाई अरे चुपे रुस्ताव चलो अली राम सेट मेरा दोस्त है मैं बाचराता हो तुम्हें विश्टे की अम बागाइदा शादी करेंगे असलम भाई अरे फिर तो सोने पे सुआगा हो जाएगा अब समझे ये काम भी इंशालला पूरा करेगा असलम का वादा है बेटो बेट इनसे मिलो आए ये है कामेनी मेरी कोलेल ची फ्रेंड और बता शीवा तेरा क्या चल रहा है कि अधनिरामसेट आपके काउन में पैसा तो ट्रांसपर हो गया होई गया असलम पैसे ताग है मैं मेंको आपसे कुछ बात करनी है लेकिन प्रोल पर नहीं घर पर आके करूंगा अधनि गुडिया माया बड़ी हो गई है तो शादी के बारे में कुछ सोचा है क्या बात यह है कि आज तुम कितनी सुंदर लग रही है मेरा मतलब है कितनी सुंदर है मगर यार यह जमीने में इसांगी उगई है बहुत जमीने जमीनों क्या मतलब ये बसंसाब है उनको माया बहुत अच्छी अरे आप किस बात की चिंता कर रहे है आपका चुटा भाई है ना मैंने सब चीजों का इंतिजाम कर लिया है सिर्फ अपने को सवालाख रूपे के नेक पे बेटी को ब्याना राज करेगी राज राज आप सिर्फ हां कर देजिए यह कोई शादी की बात हो रही है मैंने सोचा था कि एक सपनों का ताज महल अपनी प्यार की निशानी हो मगर यह महीना गुजरते गुजरते पॉकिट की हवा बाइक के पंचर की तरह गुल हो जाती है मगर फिर भी मैं इस बार तुम्हारे लिए कुछ तो लाया हूं यह देखो यह है प्यार की सबसे सुन्दर निशानी गुलाब और ताज महल शिवा गु मैं माय की माज से बात करता हूँ मेरी निगाहों में देखो माया तुम्हे ना जाने प्यार के कितने ही ताज महल नगर आंगे मेरी निगाहे तुझ को ही चाहे तुही सनम मेरी आखों में है एक बार तुझ से मिल भी चुका हूँ तुही सनम मेरी सासों में है तेरी निगाहे तुही सनम मेरी निगाए तुही सनम मेरी तुही सरादे तुही सरा जाज सम दो giving तुझ प्यार शोजागे सोचा नहीं था मिलने पेहले कैसे मिलेंगे जाने जावा सोचा नहीं था मिलने पेहले कैसे मिलेंगे जाने जावा मेरी तमना का तु है साहिल तुझ से हुई मेरी महाबस जावा मेरी निगाहे मेरी वफा का कर ले भरोसा लेले गसम मुषे मैं हूँ यहाँ मेरी वफा का कर ले भरोसा लेले गसम मुषे मैं हूँ यहाँ किसको तुनाओं अपने रादे कोई नहीं मेरा तेरे सिवा मेरी निगाहे तुझ को ही चाहे तुही सनम मेरी आखों में है एक बार तुझ से मिल भी चुका हूँ तुही सनम मेरी सासों में है मेरी निगाहे माया जी डैड बिटा तुमारी पड़ाई में तुमारी परवरिश में कोई कमी ना आए इस बात का हमने खयाल रखा बिटा हम चाहते हैं जब तुम इस घर से बिदा हो जाओगी तब इसी तरह उस घर में भी राज करोगी सुक से इंचे जी होगी बस बिटा एक बात का खयाल रखना हमें कभी शर्मिंदा होने मत देना आई नो डैट कि आप और मॉम मुझसे बहुत प्यार करते हैं और प्रॉमिस यू कि मैं ऐसे कुछ भी नहीं करूगी इससे आपको या मॉम को शर्मिंदा होना पड़े देखो माया हमने तुम्हारी शादी की बात एक बड़े घर में की है और सुन शिवा से मिलना जुलना छोड़ दो पर मॉम यह कैसे लेकिन माया शिवा और हमारे बीत में कोई बराबरी नहीं है कहां हमारा खांदान कहां वो छोटी मोटी नौकरी करने वाला तुम उसके साथ सुखी नहीं रहोगी हम तुम्हारा भला ही सोचेंगे ना हम तुम्हारे माबाप हैं तुम्हारा बुरा नहीं चाहेंगे अब खाना खाओ खाना क्यों छोड़ दिया सम्झाइए ना आप खाओ बेटी हाँ शीवा हाँ कामनी किसे हो शीवा मैं ठीक हूं और आप कैसी हैं मैं बिल्टी कियों क्या हुआ पता नहीं आजकल मुझे बहुत अंगडाईयां से आती हैं हाँ ओ माइगाड लगता है आपको मलेरिया हुआ है किसी डॉक्टर वक्टर को दिखाओ मेरी स्लिप डिस पॉंटेट हो गई है स्लिपिंग डिस पॉंट हो गई है क्योंकि आजकल मुझे बहुत स्वीट वाले ड्रिम साथे स्वीट वाले ड्रीम भी आते हैं ओ माइगाड घटरा घटरा हाँ एनिवे अगर कब तक भागों के मुस्या या तो तुझे पाना है या फिर मांट साना है क्या बात है शीवा आज तुम्हारा मूड कुछ ठीक नहीं लग रहा है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं कोई बात तो जरूर है बताओ ना तुम्हें मेरी कसम वह जो तुम्हारे डैडी है ना डैडी तुम्हारे बाप तुम्हारा बाप उन्हें बंदुग तो चलाना आता है मगर उनका निशाना कभी भी सही नहीं लग सकता सीधे सीधे बताओ डैट से तुम्हारी बात क्या हुई हाँ हाँ भाई तुम्हें पता है ना हो जाएगा मैं आई कमिन सर बात में बात करता हूँ कमिन कहिए सेड जी आपने मुझे किस काम से बुलाय है तुम जैसे इंसान से किसी का क्या काम हो सकता है मैं आपका मतलब ने समझा सेड जी देखो इंसान को अपनी अवकाद में नहीं चाहिए तुम भी अपनी आउकाद मत भुलना वरना तुम यह जो सपने देख रहे हो ना इसे कुछलने में मुझे ज्यादा वक्त नहीं लगेगा और तुम मेरी पावर को अच्छी तरह जानते हो दनी रामसेट मुझे मेरी अवकात याद दिलाकर तुम अपना टाइम मत बर्बाद करो मुझे मेरी युकात अच्छी तरह मालूम है, पर हाँ, सपने देखने का तो मुझे पूरा अधिकार है, रही बात तुम्हारे पावर की, दस साल बीद गए हैं, तुम्ही शेयर का पुल नहीं बना सके, और पावर की बात करते हो, जो भी हुआ, उसका रियक्शन मेरी जिंदिगी में बहुत जल्द होने वाला है, सुन, शिवा का है, वो रहा, पर इस्पेक्टर साब, वो क्या है, वो रियक्शन, वो जो पुलिस वाला देख रही हुँ न, वो आएगा और मुझे गिरिफतार कर लेगा, लेकिन वो तुम्ह मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलना होगा, लेकिन शिवा ने किया क्या है, इससे क्यों लेकर जा रहे हैं आप, चलो, चलो अंदर, भालदार, दर्वाजा बंद करो, आपने शिवा को पुलिस के हवाले क्यों करवाया, तुम चुपचाप अपने कमरे में चली जाओ, आई वन्टो नो डैड, शिवा न ऐसा किया क्या है, जो आपने उसे एरेस्ट करवा दिया, मैं तुम्हे उसके साथ देखना नहीं चाहता, तुम धनी राम की बेटी हो, मै मैं तुम्हे किसी एरे-गेरे के साथ देखना नहीं चाहता, बेटर यही है कि तुम शिवा को बूल जाओ, आम सॉरी डैड, मैं शिवा को नहीं भूल सकती, नवर, अब तुम्हारी जबान भी चलने लगी, देखता हूं, तुम शिवा को कैसी मिलती हो, झाल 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 ठेक एजर आप जिन्ता मत किजिये मैं सब समाल लोगा इस्पेक्टर सहाब कौन है मेरे बेटे को छोड़ दीजे क्या नाम है आपके बेटेगा शिवा सुनो आज के बाद तुम्हारा बेटा धनिकाम के घर के आस पास भी पिठाना तो समझ आए होल्दर शिवा को छोड़ दो सुनो ध्यान रखना और अच्छे से समझा देना चल निकल इतना पैसा लगाया कोई घ्रैक नहीं कोई कुछ नहीं साला नोकर भी में मालिक भी में ये कैसा रेस्टोरेंट खुल गया कुछ समझ नहीं आ रहा है पिताजी सही कहते थे कि दुकान पर बैटो और पकोड़ ये चे अरे कामनी तुम यह अचानक क्या बात है मुझे बुला लिया होता वो सब छोड़ो ये बताओ कि शिवा रहता का है शिवा का यूँ अचानक याद आना कुछ समझा नहीं मजाख मत करो बताओ मुझे जनाव आजकल माया नाम की लड़की के दिल मेरे रह रहे और तुमें एक फिरी में सला देना चाहता हूँ कि तुम भी अपने दिल से ये शिवा नाम का जो है ना किया है निकाल दो अचार आदे इसके आगे कुछ मत बोलना एक दिन शिवा सिफ मेरा होगा देख लेना आई लव शिवा आई लव शिवा एक शिवा है जिसके दोनों हातों में लड्डू है और एक मैं हूँ एक आम के लागा शिवा सेट धनीराम बहुत ही रसूख और पैसे वाला आदमी उनसे तुम्हारा कोई मुकाबला नहीं और वो कभी भी अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हवाले नहीं करेगा मा एक आम आदमी होना कोई गुना तो नहीं और रही बाद धनीराम के धन्वान होने की अब इसकी मुझे कोई परवा नहीं वो धन्वान होगा अपने घर में विज्टा जिन्दगी में कुछ छीज़े कई बार हमें बीना मांगे मिल जाते और कुछ चीज़े कई बार हमारे हाथ नहीं होती, तुम माया को भूल जाओ, और अपना इरादा बदल दो, नहीं तो, नहीं तो क्या होगा मा, धनी राम मुझे मौत के घाट उदार देगा, मैं तो बस एक बार माया से बात करना चाहता हूँ, उसके बाद, माया, आज मैंने तुम्हें यहाँ, अपनी और तुम्हारी जिंदगी के बहुत बड़ा फैंसला करने के लिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है, हाँ शुल, तुम्हें सही कहा, इन फैक्ट मैं भी तुमसे मिलना जाहती थी, देखो माया, इतना तो तुम समझ गई होगी माया, इस रिष्टे को, ना तो तुम्हारे घरवाले, और ना ही मेरे घरवाले, हाँ कहने वाले, अब बस हमारे पास के एक ही रास्ता है, के हम दोनों शादी, ना करें, हाँ, शिवा, यही सही होगा, मुझे गलत मन समझना, मेरे डैड ने मेरी शादी, किसी उचे घर में फिक्स करती है, और असलम अंकर, उनसे भी वादा कर लिया है, इसलिए, प्लीज मुझे माफ कर देना, मैं बहुत मजबूर हूँ, मैं अपना प्यार पाने के लिए, अपने मॉम डैड को नहीं खो सकती, हाँ, ये भी सच है, कि मैंने तुम्हे अपने जान से भी जादा प्यार किया, पर इस जान को जिन्दगी देने वाले, वही है ना, तो फिर मेरा क्या, मुझे से किये हुए उन वादों का क्या, अब तुम ही पताओ माया, मैं क्या कर देना, आखिर तुमने मेरी आउकात बता ही दी, मा ने सही कहा था, कि ये अमीर लोग किसी के नहीं होते, अपने फाइदर का इस्तिमाल कर छोड़ दोते हैं, मगर मैं देव कूफों की तरह, अपनी मा से ही लड़ बेटा, और कहा के नहीं मा, मेरी माया ऐसी नहीं, ऐसी नहीं है मेरी माया, अगर, मगर एक बात याद रखना माया, एक दिन तुम अपने किये पर बहुत पस्ता होगी और तब तक, तब तक बहुत देर हो चुकी होगी, ऐसा बत बोलो शिवा, शायद तुम्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदासा नहीं है, कि इस वक्त, मुझ भी क्या खुज़त वह है, बंद करो अपनी ये बकवास, प्यार के नाम पर बहुत बड़ा कलंक होता हूं, जूट, फरेब, गद्दारी, सब सामने आ गई, चली जाओ यहां से, करो दोचल, जब आ गलुट, इस वक्त, मुझ भी करो अपनी है, भी क्त, मुझ भी क्या है, जिख चली जा खुट, भी के बात वात, आसमा से जो गिरा था दिखता राथा तुझे मांगा था आसमा से जो गिरा था दिखता राथा तुझे मांगा था तुने दिया है धोका तुझे को मिल गया मौका सारे वादे पोड़के तुने किया दगा आसमा से जो गिरा था दिखता राथा तुझे मांगा था मेरे दिल बर तुझे से मिल कर दिल का दिखता राथा तुझे मांगा था दर्ग बढ़ाया ना जाने क्या तुने खोया ना जाने क्या पाया तुन मुझे से जो कहा था तेरी वफा का वो सिला था मुझे से प्यार किया था मीठा जहर दिया था प्यार के बदले तुने दे दी मुझे सजा आसर मां से जो गिना था इक तारा था तुझे मांगा था साविच्छ देवी मैंने तुम्हे ये बुलाया है कि अपने बत्तमीज लड़के को लेकर मेरे घर से औरत दपाऊ था खाली घर दो मेरे घर दिल का दर्द छुपा कर मैंने तुझ पर जान लुटाई जान लुटा कर तुझ पर मैंने यार की रीत निभाई अर मुझ को क्या पता था तेरे दिल में क्या चुपा था पत्तर से तक राया तुझ को समझ न पाया खूल हुई थी मुझ से क्यों मैंने प्यार किया आसमा से जो गिरा था दिखता रा था तुझे मांगा था आसमा से जो गिरा था दिखता रा था तुझे मांगा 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 था झाल झाल कि अरे मा आप यही कहना चाहती हो ना कि अब आम नए घर में आ गए हैं आज से अपनी नई जिन्दी की शुरू कर पुरानी सारी बाते बुंचे देखो मा तुम्हारा बेटा इतना कमजोर भी नहीं हुआ कि छोटी मोटी चोटे परदाश्ट ना कर सके और हां जो लोग बदल जाते हैं उन्हें भूलना ही बढ़ते हैं यह बात में अच्छी दहा जाते हैं और हां मैंने तो अपना फर्द निवा दिया मा बाकी वो उपर वाला जाते हैं चलता हूं हुआ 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 है वाट, क्या कह रहो रादे, तुम शायद इस बात का अंदाजा भी नी लगा सकते कि इस समय मैं कैसा फिल कर रही हो शेवा के लिए मेरी गाही, तुछ को ही चाही, तुछ ही सनम मेरी आखो में है एक बार तुछ से मिल भी चुकी हूँ तुछ ही सनम मेरी सांसों में है, मेरी निगाहे सुचा नहीं था मिलने से पहरे कैसे मिलेंगे जाने जहां मेरी निगाहे मेरी बबा का करने भरोता लेले कसम मुझ से मैं हूँ यहां किसको सुनाओ अपने रादे कोई नहीं मेरा तेरे सिवा मेरी निगाहे तुछ को ही चाहे तुछी सनम मेरी आँखों में है एक बार तुछ से मिल भी चुकी हूँ तुछी सनम मेरी सांसों में है आए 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 झाल झाल सावन सार आगे है हम चाहते हैं जब तुम इस घर से बिदा हो जाओगी तब इसी तरह उस घर में भी राज करोगी कौन है आप इंसान हो मेरी जान यह कैसा मजाक है और आप मेरे कमने में क्या कर रहे हैं निकल जाहिए यहां से वरना मेरे पती आगे तो बहुत बुरा होगा माया माया क्या हो मेरी बच्ची तेरा यह हल किसी किया बोल ना मेरी बच्ची बोल बता बता ना किस पती की बात करें कि यार कितना अच्छा है तो दोस्तों तो तेरे जैसा कि अच्ची बीचे उसने अब सिर्फ तुम मेरी हो उस घर में भी राज करोगी मेरी तोस्तों हुआ प्रोफ। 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 अली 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 वो बसंद लड़कों का बहुत बड़ा सौदागर है मौ उसने उसने मुझे बेचने के कोशिश की मौ चलो अंदा चलो असलम यह तुने क्या किया कि शेवा कि मुझे पता है इस वक्त तुम किस दौड़ से गुजर रहे हैं कामने इस वक्त मुझा केला चोड़ दो प्लीज ठीक है मैं अचली जाती है वैसे भी मेरा अब क्या काम है इस दुनिया में तुम तो माया से प्यार करते हो ना तो उसके प्यार के खाती मेरी एक बात सुन लो धनीराम ने अपने दोस असलम के भरो से माया की शाली एनराय बसंद से करवाई थी और वो उसे बेशने जा रहा था मुझे तो लगता है इसमें भी असलम का ही याद होगा बस इतना ही कहना था मुझे होलो असलम कान कौन बत्तमिज बोल रहा है मैं शीवा बोल रहा हूं तूने मेरे प्यार को मुझे अचुदा किया अब देख में तेरा क्या हश्र करता हूं अब दूनिया से दूर कौन जाएगा यह मैं तुझे बताऊंगा तो आज से और अभी से अपनी मौत का इंचजार शुरू कर आ रहा हूं मैं आजा वेलकम वेलकम कि अ अब दूनिया से अब दूनिया और अजा हूं कर दो दोर बाल अब देख में तूनिया अठीज़ गल अब दूनिया कर दो कर दो कर दो कर दो बेटी हमें माफ कर दो हमसे बड़ी भूल हो गई तुम्हारे टैडी को असलम पे भरोसा था पर उसने हमारे साथ विश्वास घात किया माया बेटी हमें माफ कर दो माया बेटी तुमने हमारी हिज्जत बचा कर हमें बे हिज्जत होने से बचा लिया वरना हम कहीं मुझ दिखाने लाइक नहीं रहते तुम मेरी बहादुर बेटी हो ऐसी बेटी भगवान सब को दे लिए असलम ने मेरे साथ धोका किया है उसको उसकी सजात जरूर मिलेगी कोई दुश्मन भी किसी के साथ ऐसा ना करें बेटा बेटा मुझे माप कर दो जो पोजा मेरी बच्चे शिवा का है पता नहीं इंस्पेक्टर साब वो तो एक हफ़े से घर ही नहीं आ है आपके बेटे ने खोन किया है आपको मेरे साथ थाने चलना होगा कर दो कर दो कि शिवा हा मां मैंने तुमसे कहा था ना माया को अपने दिल से निकाल दो कि शिवा मैं ठक चुकी हूं नजाने कितनी बार पुलिस वाले घर के चक्कर लगा चुके हैं तुमसे यह उमीद नहीं थी वापस आजा घर बेटा तुचिंतों मत कर मां मैं बहुत जल्द वापस आजाओंगा कामनी तुम क्या हुआ शिवा सब कुछ खत्म हो गया कामनी सब कुछ यह दिल भी कितनी अजीब चीज़ा शिवा कभी दोका देता है कभी दोका खाता है तुम्हारी प्रॉब्लम यह है कि धनी राम तुम्हें नहीं चाहता है असलम ने धनी राम को भैका कर माया की शादी बसंद से करवा दी वो भी साला गद्दान निती माया को बेच दिया इतना सब कुछ होने के बाद तुम्हें क्या मिला क्या क्यूस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दिल पस्तेता है तनहायाँ, दिल फूटे तो हो जाती है रुसवाया मुझे प्यार कर सौघार कर अपनी गर्मी से लालśl कर गत्तार दिल बस्तेता है तनहाया, दिल तूटे तो हो जाती है दुषवाया मेरी जवाने की क्या बात है? कितने दिनों से तेरी प्यास है? मेरी जवाने की क्या बात है? कितने दिनों से तेरी प्यास है? मेरी जवाने को दे दे सजा, लग जागले आ, लेले मजा मुझे चीड़ते वसवार कर अपनी कश्टी को पार कर गतार दिल बस देता है तनहाया दिल टूटे तो हो जाती है रुषवाया गद्दार दिल बस देता है तहाया दल दूटे तो हो जाती है रुखवाया लिद्दार मेरे कि पर्वाल करे जोंने की सोना गाथ दूटे ही जोंनी जोंने जोंने के तो है अपने लवों से मेरा ना मले अब दिल से जल कगडान दे वुच्खल के मज़ार है गत्दार दिल पस्तेता है तनहाया दिल तूटे तो हो जाती है रुस्वाया गत्दार दिल पस्तेता है तनहाया दिल तूटे तो हो जाती है रुस्वाया मुझे प्यार कर सौपार कर अपनी गर्मी से लाल कर गतार दिल पसेता है तनहाया दिल तूटे तो हो जाती है दुस्वाया गतार दिल पसेता है तनहाया दिल पूटे तो हो जाती है दुस्वाया कि अब दीजिए दिए कि शिवा माका सिर्फ एक ही टेंशन अगर तू काम पर लगया ना तो उनका सारा टेंशन खथम आपकी तो कोई टेंशन देना यार सुबर सुबर किसका फूबर अजय को आफ ताग यार मया तो चली गई कि कोई दूसर तो बताओ यार जिए बसंद है चलो ठीक है क्या बत्ति मीजी है मेरा नाम शिवा है अफो तुन्हीं शिवा हो हाँ माल तो बहुत अच्छा पाटाया था तो तो कि हाथ से फिसल गई लड़का अबर्दार तो माया के लापे लवजभी बोला तो बढ़ना क्या कि दो दो ब दो और दो क्यांवा हाँां कि अक्रवी टूसर अाहां तो । अग्माज़ नानप अग्माट प्राइडरोग नहाँ आपका अपका अग्माट बार गपका अग्माटर अपका अग्माटर माटन। बसन का पता चल गिया है करका घ्रोइभाथ कर दो माया, माया, शीवा क्या वाद लगदेंगे, माया, माया, यही था वो, कमिना, हाँ, शीवा, यही था वो, बसंथ, तुने मेरे बेटी को बेचने के कोशिच की, शीवा, बेटा, मुझे माप कर दे, मुझे बड़ी गल्ती हो गई, शीवा, कर दो, कर दो, कर हाँ, शीवा, इवचार, इसक下 positivo, मुझे ड़र वमले, शीवा, जो जा 되, शीवा, था याद, शीवा, शीवा, शुए यहाँ, श्यूई सही कहां तुने मेरे इस दोस्त के दोस्त ने भी मेरी बहुत मदद किये मैं कुछ समझा नहीं कि मैं कामनी की बात कर रहा हूं अगर कामनी नहोती तो शायद मैं अपनी मन्जिल तक नहीं पहुंच पाता कामनी उसकी तो एक्सिडेंट में कबकी मौत हो चुप लेकिन यह कैसे हो सकते हैं वो तो मुझे हर वक्त मिलती है कुछ अधूरा रह गया यार जिसे पूरा करने जाओं शिवा कि कामनी कामने कामनी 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 कामन discretion क स्सक्राइब है ऩॉर्य यह मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि मेरे डैक ने इलेक्शन में खड़े होने के लिए पसंद से पैसे लिये थे और इसी लिए उन्होंने मेरी शादी बसंद से करवा दे वाँ क्या बात है पहले बाप और फिर बेटी तुम लोगों नो तो मेरी जिन्दगी को मजाग बनागर रख दिया है मैं कुछ समझी नहीं शिवा समझ जाओगे शिवा मुझे माप कर दो दरसल यह सब छोड़ो सेट सीधे सीधे बोलो बात का है मैं यह कहना चाहता हूं तुम असलम और बसंद को माड़ अलो किल देम इसके बदले में मैं तुम्हे मूं मांगी रखम दुखा वा सेट वा यहां भी सोदा मैं जानता हूं तुम असलम और बसंद दोनों को क्यों मारना चाहते हूं मैं यह तुम्हारा काम करूँगा सिर्फ इसलिए क्योंकि मैंने माया से प्यार किया है और हां रही बात कीमत की वो अकले इलेक्शन के लिए समाल का रखना बेटी को बेचने की जरूद नहीं पड़ीगी प्यार की परिभाशा पैसा नहीं होती माया प्यार तो कामनी ने मुझसे किया जिसने मरने के बाद भी मेरा साथ नहीं छोड़ा करता हूं मैं अब भी तुमसे प्यार करता हूं मेरी जिंदगे में तुमारी जगह और कोई भी नहीं ले सकता है कि अधूर कि अधूर कि मगर माया मुझे माफ कर देना मेरे यार शिवा अब कहां चल दिया कुछ अधूरा रह गया यह एक जिसे पूरा करने जा रहा है शिवा है ये गतार दिल दार दिल बस देता है तनहाया दिल थूटे तो हो जाती है रुस्वाया तुने मेरा धंधा कराब कर दिया और मेरे दोस्त मेरे दोस्त असलम को भी माट डाला और बड़ी आजादी से घूम रहा है आज मैं तुझे आजाद करूगा आज का दिन तेरी जिंदगी का आखरी दिन होगा कौन किसे आजाद करेगा इसका फैंसला भी अभी हो जाएगा है दौलत और तांगत का ढमन इंसान को राक्षज बना देता है वसंद लगता है तेरे दोस्त की तना तेरी मौत भी अज मेरी हाथ हो लिखे अज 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 अ अ अगब चाहर शाहर शाल झाल झाल यक हुआ हुआ? यक है! बड़ फाप टो इख मोगरी भाप मूप खि all द मुझ से घुछार आप सवार इब उशम साचWhy और मूगरीं। कर दो, दो भूआए तो प्रोड़। मेरे निगाहे तुझको ही चाहे तुही सनम मेरी आखों में है मेरे निगाहे तुझको ही चाहे तुही सनम मेरी आखों में है तुही सनम में है चाहे तुही सनम मेरी आखों मेरे तुही सनम कम hic plenty आखो झाल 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 झाल